आई ये बात करते हैं आज के पहले महा उपाएगी क्या आप चाहते हैं कि आपके घर में लक्षमी जी का स्थाई वास हो ऐसे में एक लोहे के बर्तन में जल, चीनी, दूद और घी मिला ले इसे पीपल की पेड़ की चाया के नीचे खड़े होकर पीपल की पेड़ की जड़ में डाले थोड़ा साही करें बस मन में श्रद्दा होनी चाहिए इससे घर में मा लक्षमी का वास होता है दूसरे महा उपाए को जानने का टाइम आ गया है क्या पती-पत्नी के बीच जगड़ा इतना बढ़ गया है जो कोड तक जहां पहुचा है किसी तरह से समझोते का कोई असार नहीं दिखता आप भगवान गनेश की उपास्मा करें गनेश जी को लड़ू चढ़ाएं गनेश जी को प्रसन होकर आपकी मनुकामना अवश्य पूरण करनी पड़ेगी पती-पत्नी के बीच आपसी मद्वेर दूर करने के लिए अपना पलंग पूर्ष की दिशा में लगाएं चाहे अलग-अलग रह रहे हो तब भी पलंग पूर्ष दिशा में ही रखें इसे पती-पत्नी के रिलेशन्शिप में चेंज जाएगा अब आज का तीसरा महा उपाय जान लेते हैं क्या घर में सुख सिम्रिद्धी नहीं है? बार-बार घर का चैन खो जाता है घर में सुख सिम्रिद्धी लाने के लिए मित्धी के सुन्दर से बर्तन में कुछ सिक्के लाल कपड़े में बांद कर रखें इस बर्तन को गेहूं या चावल से भर कर घर के नौर्थ-वेस्ट कोने में रख दें ऐसा करने से घर में पैसे की कोई कमी नहीं रहती अब आज का चौथा महावपाई क्या है ये जानी है क्या कोई पुरानी बिमारी है जो ठीक होने का नाम ही नहीं ले रही गोमती चक्र को लेकर एक चांदी की तार में पिरोएं और पलंग के सिरहने बांदे लेकिन डॉक्टर का इलाद जरूर जारी रखें इलाद से कोई छेट चार ना करें आई अब आपको आज के आखरी और पांचवे महावपाई के बारे में बताते हैं क्या घर में पैसा ठहर गया है ध्यान रखना है कि आपके घर में कोई नल लीक ना करता हो लेकिन पानी टप टप टपकता ना हो और आग पर रखा दूथ या चाय उबलनी नहीं चाहिए परना आमदनी से ज़्यादा खर्चा होने लगने के लिगा